Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे। सो फ्रेंड्स, ये हमारा टेंथ lecture है Indian freedom struggle के MCQs पे। नाइन लेक्चर्स ऑलरेडी देख चुके हैं, तो ऑलमोस्ट फाइव सिक्स सेवन MCQs हम करते हैं एक वीडियो में। तो इस वीडियो के बाद आपके फिफ्टी प्लस MCQs जो हैं वो कंप्लीट हो जाएंगे Indian freedom struggle के। कंटिन्यू करके रखेंगे, ख़त्म नहीं करेंगे। पेपर के एंड तक जितने हो सके उतने मैक्सिमम MCQs यहाँ पर रिवाइज करने की कोशिश करेंगे। प्रोसेस वही रहेगा, क्वेश्चन आएगा आपके सामने, आपने उसको समझना है, आंसर करने की कोशिश करनी है खुद से, and then you have to go for the solution. Alright, चलिए तो पहला क्वेश्चन देखेंगे। पहला क्वेश्चन क्या कहता है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। मैंने आपको पहले भी बताया है, यूपीएससी का पेपर जैसे ही हाथ में लगेगा, पेपर मिलते ही आपने सबसे पहले करेक्ट और इनकरेक्ट क्वेश्चन जो है जब पढ़ रहे हो करेक्ट और इनकरेक्ट देख लेना। तो करेक्ट पूछा गया है यहाँ पर, चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन कह रहा है Ishwar Chandra Vidyasagar open the gates of Sanskrit college to non Brahmins. Non Brahmins की एंट्री उन्होंने अलाउ कर दी ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने। Ishwar Chandra Vidyasagar devised a new Bengali prose style. Third option कह रहा है Vidyasagar served as the secretary of Bethune school. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है आपको ये बताना है, या फिर ऑल ऑफ द अबव। ठीक है, संस्कृत कॉलेज, चलो मैं आपको एक हिंट दे देता हूँ, जो ईश्वर चंद्र विद्यासागर थे, he was also the principal of this particular college. Alright, so answer यहाँ पर क्या होगा? चार ऑप्शंस हैं आपके पास। आंसर होगा ऑप्शन डी, चारों के चारों स्टेटमेंट्स जो हैं वो आपके लिए सही हैं। Ishwar Chandra Vidyasagar important social reformer थे, तो इनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स फटाफट से देख लेते हैं। जो विद्यासागर के अगर आप आइडियाज को पढ़ते हो तो इंडियन और वेस्टर्न थॉट का आपको ब्लेंड इनके आइडियाज में देखने को मिलता है। ठीक है, 1850 में ये प्रिंसिपल बने संस्कृत कॉलेज के, एंड इनका एजेंडा था ये एक, ये इनका एक पॉइंट ऑफ व्यू था कि जो प्रीस्टली मोनोपोली है स्क्रिप्चुअल लैंग्वेज पर, और स्क्रिप्ट्स की लैंग्वेज कौन सी थी जिसमें आपके ज़्यादातर स्क्रिप्ट्स हैं, जो आपके रिलीजियस स्क्रिप्ट्स हैं, वेदास हैं या बाकी के स्क्रिप्चर्स हैं, संस्कृत। तो संस्कृत के ऊपर मोनोपोली किसकी थी? प्रीस्ट्स की। आज भी, आज भी मोनोपोली प्रीस्ट्स की ही है एक तरह से। आप जब घर पे पंडित को बुलाते हो पूजा के लिए, वो संस्कृत में जो जो बोलता है आपको समझ कुछ नहीं आता। ठीक है, तो इसी वजह से ताकि ये जो प्रीस्टली मोनोपोली थी संस्कृत के ऊपर, उसको खत्म करने के लिए संस्कृत कॉलेज में नॉन ब्राह्मण्स की एंट्री भी इन्होंने अलाउ करवाई। Okay, he also introduced western thought in the Sanskrit college so that ये जो आइसोलेशन में चल रही थी संस्कृत लर्निंग वो खत्म हो सके। He also devised a new Bengali primer and evolved a new prose style. एक न्यू नया बंगाली प्रोस स्टाइल जो है इन्होंने इवॉल्व किया। उसके अलावा विडो रीमैरिज के लिए इन्होंने काफ़ी ज़्यादा काम किया और इन्हीं के एक्शंस थे जो अल्टीमेटली गवर्नमेंट ने 1856 में जो है रूल्स बनाए, लॉज बनाए for the widow remarriage. Alright, and he was also a crusader against child marriage and polygamy. Polygamy is having more than one wife, तो ये इसके भी अगेंस्ट थे। उसके अलावा women education को भी सपोर्ट करते थे। ईश्वर चंद्र विद्यासागर जो है इनको गवर्नमेंट ने एक इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल्स के लिए भी अपॉइंट किया था, was appointed by the government. And जब ये इंस्पेक्टर थे, इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल्स थे, उस समय पे ही हेल्प्ड ऑर्गेनाइज 35 स्कूल्स फॉर गर्ल्स एजुकेशन, और ये इन्होंने सब अपने खर्चे पे किया, ठीक है। तो women education को बहुत ज़्यादा प्रमोट करते थे। उसी के साथ बेथ्यून स्कूल जो आपका 1849 में स्टैब्लिश हुआ था, ये उसके सेक्रेटरी भी रह चुके थे। अब यहाँ पर आपके लिए एक होमवर्क है जो आपने कमेंट सेक्शन में बताना है, वो आपने बताना है who was the founder of Bethune school, ठीक है। ये आपका होमवर्क है, आपने फाउंडर ऑफ बेथ्यून स्कूल बताना है कमेंट सेक्शन के अंदर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सेकंड क्वेश्चन, इनमें से किन को फादर ऑफ मराठी जर्नलिज्म कहा जाता है? चार नाम आपके सामने हैं, इनमें से किनको फादर ऑफ मराठी जर्नलिज्म कहा जाता है? बाल गंगाधर तिलक, बाल शास्त्री जाम्बेकर, एम जी रनाडे या फिर ज्योतिबा राव फुले। इनमें से किनको फादर ऑफ मराठी जर्नलिज्म भी कहा जाता है? सिंपल सा क्वेश्चन है, सीधा सा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? यहाँ पर आपका आंसर होगा ऑप्शन बी, बाल शास्त्री जाम्बेकर। बाल शास्त्री जाम्बेकर जो है, he is known as the father of Marathi journalism. चलिए तो बाल शास्त्री, शास्त्री जाम्बेकर के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट्स पढ़ लेते हैं क्योंकि सवाल पूछा जा सकता है, ठीक है जी। तो सोशल रिफॉर्मर थे ये भी, एंड इनका एक जर्नलिज्म था जो अपने जर्नलिज्म के थ्रू बेसिकली ये अटैक किया करते थे, जो ब्राह्मणिकल ऑर्थोडॉक्सी थी या फिर ये प्रमोट करा करते थे हिंदुइज्म में रिफॉर्म्स के लिए। इसके लिए इन्होंने न्यूज़पेपर निकाला दर्पण 1832 में। दर्पण से रिलेटेड क्वेश्चन मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूं, मैंने पहले भी एक क्वेश्चन आपको दिया था कि दर्पण जो है वो कौन पब्लिश करता था, ये किसने स्टार्ट किया था ये न्यूज़पेपर, तो बाल शास्त्री जाम्बेकर। देखो इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, ठीक है। And he is known as the father of Marathi journalism, ठीक है। दर्पण में ये बेसिकली जो इनकी राइटिंग थी उससे ये सोशल, अ, लोगों को अवेकन करने की कोशिश करते थे। उसके अलावा 1840 में इन्होंने दिग्दर्शन भी जो है ये भी स्टार्ट करना शुरू किया, ठीक है। और दिग्दर्शन जो था इसमें आर्टिकल्स जो पब्लिश किए जाते थे वो साइंटिफिक सब्जेक्ट्स और हिस्ट्री के टॉपिक्स पे हुआ करते थे। तो जैसे दर्पण का सवाल पूछा जा सकता है पेपर में कि दर्पण, अ, कौन निकालता था, सिमिलरली आपसे सवाल पूछा जा सकता है कि दिग्दर्शन जो है वो किसका था या कौन पब्लिश करता था, तो बाल शास्त्री जाम्बेकर आप कह दोगे। Apart from this he also founded Bombay native general library, ठीक है, और and, and he started the native improvement society. तो ये दो ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं ये भी जाम्बेकर के नाम आपको याद रखनी है। And he was the first professor of Hindi at Elphinstone college, ये महाराष्ट्र में है। तो महाराष्ट्र में जब हिंदी, अ, ब्रांच महाराष्ट्र कॉलेज में जब ये एल्फिंस्टन कॉलेज में जब ये हिंदी डिपार्टमेंट सेट किया गया तो ये पहले उसके प्रोफेसर थे। दो ये वाला पॉइंट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन बाकी के पहले चार पॉइंट्स जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। Bal Shastri Jambhekar, Darpan newspaper, Digdarshan newspaper, Marathi journalism के father, Bombay native general library and native improvement society, ये दो ऑर्गेनाइजेशन, ये सारे के सारे अच्छे से याद होने चाहिए।
थर्ड क्वेश्चन देखेंगे, परमहंस मंडली कौन सी स्टेट में इस्टेब्लिश की गई थी? Paramhansa Mandali was established in which of the following states? Options ये रहे, महाराष्ट्र, बंगाल, गुजरात या फिर पंजाब। इनमें से कौन सी स्टेट में परमहंसा मंडली जो है इस्टेब्लिश हुई थी? ये भी मुश्किल सवाल नहीं है, बहुत आसान सवाल है, इजीली कर सकते हो, लेकिन फैक्चुअल क्वेश्चन है, ठीक है, तभी आंसर होता है जब आता हो। तो आंसर इस केस में होगा आपका ऑप्शन ए, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में परमहंसा मंडली जो है वो इस्टेब्लिश की गई थी। चलिए परमहंसा मंडली के बारे में पढ़ लेते हैं। तो 1849 में इसकी फाउंडेशन रखी गई थी। फाउंडर्स कौन थे? दो फाउंडर्स के नाम आपने याद रखने हैं, दादोबा पांडुरंग एंड मेहताजी दुर्गाराम। दोनों के नाम आपको याद होने चाहिए। जैसे अभी पीछे मैंने स्टेट पूछा, आपसे सवाल ये भी पूछा जा सकता था कि इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के फाउंडर हैं कौन। ये जब ऑर्गेनाइजेशन फाउंडेशन इसकी की गई थी, एज अ सीक्रेट सोसाइटी इसको फाउंड किया गया था, और एजेंडा इसका क्या था कि किस तरह से जो हिंदू धर्म है उसके अंदर रिफॉर्म्स लेकर के आए जाएं और कैसे समाज के अंदर रिफॉर्म्स लेकर के आए जाएं, ठीक है। ये एक रैशनल थिंकिंग को प्रमोट करते थे, फ्रीडम ऑफ थॉट को प्रमोट करते थे, all right, and caste rules को ब्रेक करने में इनका जो है विश्वास था। जब भी इनकी मीटिंग्स होती थी तो स्पेशली लोअर कास्ट पीपल जो थे उनको बुलाया जाता था टू कुक द फूड, और बाकी के जितने मेंबर्स होते थे उस फूड को कंज्यूम करते थे ताकि कास्ट रूल्स को कंप्लीटली ब्रेक डाउन किया जा सके। विडो रीमैरिज और women education के भी ये लोग सपोर्टर्स थे। ओके, चलिए, alright, fourth question statement based question है, देखने में बड़ा लंबा है पर अगर पढ़ाई की हो तो बिल्कुल मुश्किल इसको आंसर करना नहीं होगा। ध्यान से पढ़ें। He was a firm believer in gender equality, women education, help of his wife Savitri Bai, ये बहुत बड़ा हिंट है, सावित्री बाई बहुत बड़ा हिंट है। Opened a girls school at Poona. He was a pioneer of widow remarriage movement in Maharashtra and also opened a home for widows in 1854. ये भी बहुत बड़ा हिंट है। He was also awarded the title of Mahatma for his social reform work. आपको आइडेंटिफाई करना है पर्सन कौन है ये। Option A Jyotiba Rao Phule, option B Mahatma Gandhi, option C Karamchand Gandhi, option D is your Tukaram Bhosle. तो आपको आंसर बताना है इसमें क्या है। देखो ये क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूज कर सकता है, जो बच्चों ने तैयारी नहीं की है ढंग से या ऊपर ऊपर से पढ़ा है वो महात्मा टर्म सुन के ही आंसर मेरे ख्याल से महात्मा गांधी के ऊपर चले जाएंगे। और अगर वो और ज़्यादा दिमाग लगा लेंगे कि 1854 में तो गांधी जी इतने बच्चे ही थे, ठीक है, 1854 में गांधी जी नहीं हो सकते, तो वो क्या करेंगे, उनके पिताजी के साथ चले जाएंगे।
है ना। तो इस केस में आंसर जो है गलत हो जाएगा, क्योंकि महात्मा गांधी तो पैदा ही 1869 में हुए थे, ठीक है, तो वो 1854 को कैंसिल कर देंगे और करमचंद गांधी के साथ चले जाएंगे। पर आंसर इसका ये नहीं है, आंसर इसका होगा ऑप्शन ए ज्योतिबा राव फुले, ठीक है। तो ज्योतिबा राव फुले जो थे जेंडर इक्वालिटी को प्रमोट करते थे, women education के लिए काम किया करते थे। इनकी वाइफ का नाम था सावित्रीबाई फुले, जिनके साथ इन्होंने मिलकर के, अ, गर्ल्स स्कूल जो है वो पूना में खोला। विडो रीमैरिज को भी प्र-, के लिए इन्होंने होम फॉर विडोज खोला एक 1854 में, और इनको इनके सोशल रिफॉर्म वर्क्स के लिए महात्मा का टाइटल भी मिला था। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इंडिविजुअली भी पूछा जा सकता है कि which of the following social reformer was given the title of Mahatma, सीधा क्वेश्चन पूछ लेंगे फैक्चुअल सा, ठीक है, चारों यही ऑप्शन दे देंगे, है ना। चलिए okay, now let us move to the last question of this particular video. Which of the following events led to Britain being called the workshop of the world? Britain को वर्कशॉप ऑफ द वर्ल्ड क्यों कहा जाने लगा? Option A, mechanized production of cotton textiles in eighteenth century, cotton textile की मैकेनाइज्ड प्रोडक्शन हो गई, ठीक है। उसके बाद growth of iron ore and steel industry in the nineteenth century, iron and steel industry की ग्रोथ की वजह से। Successful colonization expeditions in North America, development of chemical industry in early twentieth century, chemical industry develop हो गई। तो इसमें से क्या कारण था? Option B will be the correct answer. देखो मैकेनाइज्ड प्रोडक्शन जब कॉटन टेक्सटाइल्स का होना शुरू हुआ उसकी वजह से ब्रिटेन का ट्रेड बहुत ज्यादा बूस्टअप हो गया। पर वर्कशॉप ऑफ द वर्ल्ड कब कहा जाने लगा? जब आयरन एंड स्टील यहां पर मैन्युफैक्चर होने लगा। उसके बाद रेलवेज एक्सपैंड हो गया और ब्रिटेन के जो एक्सपोर्ट्स थे वो बहुत ज्यादा बूस्टअप हो गए। इसी वजह से the correct answer here will be option B. So mechanized production of cotton textiles made Britain the foremost industrial nation in the nineteenth century, and when its iron and steel industry started growing from 1850s, Britain came to be known as the workshop of the world. ये as it is statement NCERT के अंदर गिवन है, ठीक है। तो इसी वजह से यहाँ पर मैंने एनसीईआरटी में से इस क्वेश्चन को डायरेक्टली फ्रेम किया है। इस तरह के कई बार कंफ्यूजिंग से क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जा सकते हैं, तो इसी वजह से इन, इनके लिए भी आपको तैयार जो है वो रहना है। ऑलराइट, चलिए तो यहाँ पर दोस्तों ख़त्म करेंगे इस लेक्चर को। आई होप आप लोगों को कुछ नया सीखने को मिला होगा, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है, शेयर ज़रूर करना है जितना हो सके। ओके, एंड कोई भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में उसको पोस्ट कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए all the best and bye bye.